मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग? तो भाई साहब आज हम बात करने वाले थे Hyundai Verna, Hyundai Verna top end variant के बारे में बात करेंगे। ये जो आप अपनी स्क्रीन पर इसका टॉप टॉप मॉडल देख रहे हो, टॉप एंड वेरिएंट है, SX Optional है, ये SX Optional turbo है। खास बात यह है कि ये टर्बो चार्ज वाला वेरिएंट है, तो सबसे ज़्यादा खास बात यह है। और मैं आपको कुछ बातें SX के बारे में बताऊंगा, टॉप वेरिएंट के बारे में ही बात करेंगे। इसके एक्स शोरूम के प्राइस की बात करते हैं, 10.89 लाख रुपीज़ इसके बेस मॉडल का प्राइस स्टार्ट हो जाता है। और अगर वहीं आप अपर वेरिएंट में जाते हैं तो आपको 1 लाख रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ जाएंगे। तो मैं आपको कुछ बातें ऐसी समझाऊंगा जो अगर आप शोरूम जाते हैं कि आपकी गाड़ियों में बस गाड़ियाँ खालियाँ होकर मिलने लगी हैं आजकल, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपकी गाड़ी को ज़्यादा अलग बनाएंगी, क्या खास बनाएंगी। तो आप लोगों के लिए ऐसी चीज़ जो लोग चाहते हैं अपनी गाड़ी में कुछ अलग देखना, उनके लिए बनाया जाता है टर्बो। ठीक है, ऐसी चीज़ें कुछ मैं टर्बो चार्ज के बारे में आज बताने वाला हूँ आपको। SX Optional है ये, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। वीडियो का एंड तक जरूर देखना, चैनल पर अगर आप नए हैं सब्सक्राइब जरूर करना। सब यहाँ फ्रंट में देखेंगे, सबसे पहले फ्रंट में आपको यहाँ रेड कलर के कैलिपर मिल जाते हैं। ये सबसे ज़्यादा बड़े धांसू बात हो जाती है। 16 इंचेस के अलॉय इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। 17 इंच का होता है तो भाई साहब थोड़ा सा और मज़ा आ जाता। फ्रंट की तरफ नज़र डालेंगे तो इसमें आपको पैरामेट्रिक ज्वेल ग्रिल डिज़ाइन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कनेक्टेड DRL के साथ। तो ये चीज़ बढ़िया लगी। और नीचे देखेंगे यहाँ पे पूरा का पूरा हेडलाइट LED में मिलेगा और ये इंडिकेटर आपको हेलोजन का सेटअप मिलता है। एक चीज़ खास बात यहाँ पे अल्ट्रासोनिक सेंसर यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जो कि कोई भी कंपनी ऑफर नहीं करती। 360 कैमरा यहाँ पे मिस आउट है वैसे तो, वरना होता तो ज़्यादा मज़ा आ जाता। और यहाँ पे एक चीज़ और ख़ास बात मैं आपको दिखाना चाहूँगा भाई साहब, यहाँ देखिए, यहाँ आपको रडार देखने के लिए मिल जाएगा। ये ऑप्शन मतलब इतनी लाजवाब चीज़ कोई भी कंपनी ऑफर नहीं करती है। तो यहाँ मतलब होंडा सिटी ना यहाँ ऊपर अपने कुछ एडास के फीचर्स दे देती है, मगर इसमें तो पूरा का पूरा फुल फिल है भाई, हर चीज़ एकदम लाजवाब वाली फुल फिल मिलने वाली है इस कार में आपको। सब अब तो आप यही कहेंगे कि यार होंडा सिटी तो अपने 16-17 लाख रुपए के वेरिएंट में अडास जैसे फीचर दे रही है, तो ये वाली टॉप एंड मॉडल गाड़ी तो इतने सारे फीचर लोडेड के साथ SX Optional. अगर मैं इसकी कॉस्टिंग की बात करूँ, 17,37,000 रुपये इसकी कॉस्टिंग जाती है। वहीं अगर इसको ऑन रोड देखा जाए तो ये आपको कार 19 से 20 लाख रुपए में आपको देखने के लिए ऑन रोड पड़ जाती है। इस कार में आपको देखने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। 160 bhp की पावर, 253 Nm का टॉर्क आपको निकाल के देती है। तो ये चीज़ तो इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। Six speed, six speed manual transmission या 7 स्पीड आपको DCT ले लीजिए, इसमें DCT का भी ऑप्शन अवेलेबल ड्राई क्लच के साथ आपको देखने के लिए मिल जाता है। डोर हैंडल यार काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ के दिए गए हैं। रिक्वेस्ट सेंसर भी यहाँ पे किस तरीके का दिया गया है। मतलब डोर हैंडल ना बिल्कुल एक फॉर्च्यूनर जैसी गाड़ी के लेवल वाले दिए गए, काफ़ी बड़े बड़े फील होते हैं, भारी भारी। हैंडल की क्वालिटी के बारे में बात करें तो क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया दी गई है। वहीं अंदर की तरफ चलते हैं तो भाई साहब इसमें आपको 10.25 की इंचेस के आपको देखने के लिए दो डिस्प्ले मिल जाती हैं, जो कि आपको पूरा आइकॉनिक 5 वाला डिज़ाइन फील कराने वाली हैं। अंदर आपको दरवाजे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आठ स्पीकर मिलेंगे बोश की ब्रांडिंग के साथ यहाँ पे मिल जाते हैं। सॉफ्ट टच, ये हार्ड टच है, मगर यहाँ पे फिनिशिंग बहुत ज़्यादा अच्छी दी गई है, बट ये वाला भी हार्ड टच ही है, इसकी भी फिनिशिंग बहुत अच्छी है। यहाँ पे सिल्वर कलर की फिनिश और यहाँ पे कुछ इस तरीके के टेक्सचर आपको देखने के लिए मिल जाता है गाड़ी के अंदर, बहुत ही बढ़िया चीज़ यहाँ पे लगती है। और ये चीज़ यहाँ पे आपको मेटल में दिए गए हैं, स्पोर्ट मोड है, टर्बो है तो इसलिए थोड़ा सा, और अगर स्पीड बढ़ाना चाहें तो उसमें आपका रबड़ का काम इसके ऊपर इस्तेमाल किया गया है। तो ये चीज़ हो गई। यहाँ पे देखिए हम टर्बो अपना चार्ज है, मतलब टर्बो इंजन है इसका, तो इसलिए हमने ऑन करने के बाद इस तरीके इस तरीके का ऑप्शन ही आपको देखने के लिए मिलता है। एम्बिएंट लाइट का डिज़ाइन पूरा का पूरा, और यहाँ पे पूरा इतनी बड़ी भाई डिस्प्ले दो दो कनेक्टेड मिल जाती है, तो एक अलग ही फील अलग ही लुक दिखती है गाड़ी में। और बैठने के बाद तो भाई साहब लाजवाब वाला मज़ा आ जाता है। तो ये पूरा जो सेगमेंट है ना भाई साहब, दो डिस्प्ले के साथ लाजवाब। लाइट की यहाँ पे थ्रोइंग देखिए लाजवाब। चलते थोड़ा सा इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। ये आपका All New Verna का इंजन ओपन करके देखते हैं। रिफाइनमेंट की बात करेंगे, बहुत ज़्यादा बढ़िया है। तरीके का इंजन हमारा वरना में देखने के लिए मिल जाता है। अगर इंजन नॉइज़ की बात मैं करूँ तो भाई साहब इसमें वही इनका पुराना वाला 1.4 लीटर टर्बो जो इंजन इसमें आता था पेट्रोल का, तो कुछ से उस, उससे भी थोड़ा सा खैर बहुत ज़्यादा कम ही है इसका नॉइज़। और कैबिन में बैठने के बाद तो बिल्कुल भी ज़्यादा फील होता ही नहीं है यार। बाद में आपको दिखाऊंगा, ये देख रहे हो आप टू स्पोक स्टीयरिंग इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है। और सबसे ज़्यादा खास बात इसकी ये है कि सिर्फ इसी वेरिएंट में आपको 17 यानी 17 एक्स्ट्रा फीचर एडास के मिल जाते हैं। वहीं यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक भाई साहब सीट्स आपको मिल जाएंगी, वेंटिलेटेड, यहाँ पे वेंटिलेटेड सीट्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, फुल वेंटिलेटेड है। ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बड़ा सा इसमें आपको सनरूफ देखने के लिए मिल जाता है और पूरा का पूरा जो यहाँ पे अंदर लाइटिंग का सेटअप यहाँ पे देखने के लिए मिला, फुल एलईडी आपको इसमें लाइटिंग का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। और आपका रूफ लाइनर बहुत ही ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। ये चीज़ इसमें कुछ एडास वाले फीचर भी बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे लाजवाब वाले अपडेटेड किए गए हैं। पीछे से कुछ इस तरीके का आपका माहौल आपको दिखने वाला है गाड़ी का। और यहाँ पे बेस मॉडल से छः एयरबैग इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा, एम्बिएंट लाइट देखने के लिए मिल, पेडल शिफ्टर आपको देखने के लिए मिल जाता है, क्रूज कंट्रोल्स भाई साहब इतने सारे फीचर है कि मैं बताता बताता थक जाऊंगा। यहाँ पे आपको एयरबैग और हॉर्न की प्लेसमेंट मिल जाएगी। स्टीयरिंग आपका लेदर, पावर तो बढ़ी गई है कार के अंदर। पावर आपको 160 bhp की पावर 5500 एम आर पी एम पे निकाल के दे देता है। वहीं टॉर्क की बात की जाए 253 एन एम का टॉर्क है, आपको 1500 से लेके 3500 आर पी एम तक पे आराम से इजीली निकाल के दे देता है। वहीं बात करें इसके एवरेज की तो भाई साहब ये आपको मैनुअल पे 20 का माइलेज यानी कि 20 का एवरेज आपको आराम से निकाल के देगी। वहीं डीसीटी पे अगर बताया जा रहा है कि मतलब डीसीटी पे आपको 20.60 का आपको माइलेज आराम से ये निकाल के पर आपको देखने के लिए मिल जाता है पावर ब्रेक, ऑटो होल्ड, और यहाँ पे कुछ इस तरीके के फीचर्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आपकी हाइट कम ज़्यादा है तो यहाँ पे आप इस तरीके की यहाँ पे सीट एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं। और टर्बो वेरिएंट है तो इसमें टर्बो वेरिएंट के लिए कुछ फील कराने के लिए कंपनी ने रेड कलर के कुछ स्ट्राइप्स इस तरीके के यहाँ पे बिल्ड किए गए हैं, जो कि देखने में कुछ अच्छा लगता है, ग्लॉसी कलर में है, तो ये चीज़ भी कुछ अलग है।
इसमें कुछ इस तरीके के भाई साहब आपको इंजन देखने के लिए मिल जाएगा। 1.5 लीटर का टर्बो इंजन देखने के लिए मिल जाएगा। गैसोलीन इंजेक्शन 15 सीसी का इंजन है। इसकी अगर मैं लेंथ की बात करूँ फोर फाइव थर्टी फाइव और वेट इसमें one seven sixty five M M, height चौदह सौ पिछहत्तर एम एम की मिल जाती है। सबसे अपने सेगमेंट का बड़ा व्हील बेस में मिल जाता है देखने के लिए। और वहीं इसमें एक चीज़ और ख़ास चीज़ देखने के लिए मिलेगी, one sixty five M M का ग्राउंड क्लियरेंस। 165 एम एम का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिल जाता है, जो कि एक लाजवाब वहीं दर्शन हो जाएंगे आपको इसके लाजवाब वाले बम्पर के। इसका भाई साहब डिज़ाइन देखेंगे ना, अपने सेगमेंट का सबसे ज़्यादा अलग हटके लाजवाब वाला एकदम स्टार डिज़ाइन के साथ बहुत ज़्यादा अच्छा सा एक बम्पर इसमें देखने के लिए मिल जाता है। 528 लीटर का इसमें बूट स्पेस भी मिल जाता है आपको देखने के लिए, जो सिटी से बड़ा है। लेंथ में सिटी से थोड़ी सी बड़ी है, बारह तेरह एम एम का I think इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है लंबाई के मामले में, अदरवाइज चौड़ाई में उससे ज़्यादा ही है। यहाँ पे soft touch and hard touch का प्रयोग किया गया है, जो कि बहुत ज़्यादा बेसिक वाली फीचर है। कंफर्टिंग के एंड सीटिंग की बात करेंगे तो भाई साहब होंडा सिटी और इसमें सेम ही कंफर्ट मिल जाता है। ये चीज़ जो ग्लॉसी आप देख रहे हैं, कुछ इसको अच्छा बनाने की कोशिश की गई है। Hyundai अपना काम अच्छे से लगातार बार बार किए जा रही है। छः एयरबैग इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। सीटिंग के मामले में तो पूरी की पूरी टक्कर लेते हैं होंडा सिटी की, वैसे तो बराबर ही है दोनों। तो यहाँ पे देखिए भाई साहब Hyundai New Verna के बिल्कुल अंदर कैबिन में आ चुके हैं। इस तरीके के डैशबोर्ड का यहाँ देखने के लिए मिल जाता है। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, बेसिक मॉडल से ही इसमें आपको डिफोगर का ऑप्शन मिल जाता है, बेस मॉडल से ही, यानी कि सबसे लो वेरिएंट से। यहाँ पे O R B M three sixty कैमरे की याद दिला देते हैं। थोड़ा सा टर्निंग इंडिकेटर की प्लेसिंग ओ आर बी एम के ऊपर ही मिल जाती है। और यहाँ कुछ इस तरीके का दिया गया है, यहाँ से आप फ्यूल और ये अपना यहाँ से बूट ओपन कर सकते हो। इंजन में आपको यहाँ से ओपन करके दिखाई चुका हूँ खैर, और पूरा माहौल इस तरीके का मिल जाता है। वहीं बूट इसमें आपको 528 लीटर का, जो मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे स्मार्ट टेल गेट आपको देखने के लिए मिल जाता है 1.5 टर्बो की बैजिंग के साथ। ये आई यहाँ पे 1.5 टर्बो की बैजिंग, ठीक है। और यहाँ से देख लेते हैं थोड़ा सीट को कंफर्ट करने के लिए फोल्ड कर सकते हैं। यहाँ पे 40 60 का कुछ ऑप्शन, यहाँ से कोई सीट का कुछ है नहीं वैसे तो। यहाँ पे एक वूफर यहाँ पे प्लेस किया हुआ है, यहाँ पे ये देखने के लिए मिल जाएगा आपको। और यहाँ पे कुछ, यहाँ पे लैम्प वगैरह भी कुछ नहीं है। स्पेयरिंग व्हील इसमें आपको नीचे कम छोटे साइज़ का देखने के लिए मिल जाता है, eighty five sixty five R fifteen का यहाँ पे एक छोटे साइज़ का स्पेयर व्हील देखने के लिए मिल जाता है, जो कि एक स्टील रिम के साथ ही मिलता है। तो भाई साहब All New Verna हमारी ब्लैक कलर की इस तरीके की थी। यहाँ पे घूमते हुए अगर आप देखेंगे 1.5 लीटर टर्बो के चार्ज के साथ इंजन मिल रहा है, तो लाजवाब पहली नज़र में पहला प्यार हो जाएगा आपको, इससे बहुत ज़्यादा पसंद आ जाएगी। तो ये थी हमारी पूरी की पूरी एक वीडियो SX Optional के ऊपर। तो इस तरीके की थी भाई साहब। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना हमारे चैनल को। और अगर आप याद रखिएगा भाई साहब थोड़ा सपोर्ट दिखाइएगा, और पहली बार अगर आप विजिट करें हमारे चैनल पे तो बिल्कुल भी सपोर्टिव रहिएगा एंड सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल।